जोहार दोस्तों, जय धर्म। मैं विनोद भगत, सरना आदिवासी पर्व त्योहार यूट्यूब चैनल से। आप लोग तो जानते हैं कि मैं आदिवासी समाज से जुड़े कुछ तथ्यों को, कुछ विचारों को, कुछ बातों को लाते रहता हूं इस यूट्यूब चैनल में। आज मैं एक टॉपिक को इस यूट्यूब चैनल में लाने जा रहा हूं। वह है एक हमारे गरीब परिवार से हमारे दोस्त, हमारे बड़े भाई जो संघर्ष करते हुए पीएचडी करने सके और यह कुड़ुख भाषा को लेकर के पीएचडी किए हैं, जिससे आदिवासी समाज को एक प्रेरणा लेने का ज़रूरत है और आदिवासी समाज को प्रेरणा मिलेगी। उसी को लेकर के आज मैं उनसे बातें करूंगा और उनके संघर्ष के बारे में बात करूंगा, जो आज तक इस मुकाम तक पहुंचने के लिए वे किस तरह से, कैसे कैसे अपना संघर्ष किए, कैसे कैसे आगे बढ़े, इस रास्ते में आने के लिए उन्हें कितना तकलीफें झेलनी पड़ी और वह पारिवारिक बैकग्राउंड जो है वह कैसा है, कितना गरीब है, कभी खाने के लिए रहा होगा, कभी नहीं रहा होगा, कभी कहीं जाने के लिए गाड़ी भाड़ा रहा होगा, नहीं रहा होगा, उसके बारे में हम लोग बातें करेंगे। और मेरे जितने ऑडियंस है, आप तक इन सभी तथ्यों को लाने का मैं प्रयास कर रहा हूं और आप लोग देखते हैं, सुनते हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जोहार बांदे सर।
जोहार, जय धर्मे।
आपका सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा परिचय।
मेरा परिचय है डॉक्टर बंदे उरांव और चनगनी बेड़ो रांची झारखंड का स्थायी निवासी हूँ और अभी मैं अपग्रेडेड हाई स्कूल राय में कार्यरत हूँ। और इससे पूर्व हाई स्कूल ज्वाइनिंग करने से पहले हम पीएचडी करने का सुअवसर प्राप्त हुई।
बांदे सर जी, आपने एक गरीब घर का होकर के, एक गरीब परिवार में जन्मे और आप इतना मुकाम हासिल किए। हर एक व्यक्ति का दिल होता है कि रांची जैसा यूनिवर्सिटी में आए और वहाँ पर हायर एजुकेशन प्राप्त करे। हर किसी का एक ख्वाब होता है, हर किसी का एक मंशा होता है, लेकिन हर कोई को यह मुकाम हासिल करना संभव नहीं होता है। और आप कल जो आप अपना कुलपति से, अपना गाइडर हरि उरांव से मिल करके कुँड़ुख़ विभाग में आपका किताब का लोकार्पण हुआ, इससे आपको कैसा महसूस हो रहा है?
इसमें हमको बहुत अच्छा लगा। और एक बार जब मैं बीए में पढ़ रहा था पार्ट वन में, उस समय एक पेपर में निकली थी, यदि आप कुड़ुख विषय को लेकर पढ़ते हैं और अंतिम मुकाम तक जाके अगर नेट जेआरएफ करते हैं तो आपका ज़िंदगी संवर जाएगी। उसी आकांक्षा को लेकर ही मेरी जिज्ञासा थी कि मैं किसी भी हालत में, हमको कल कोर्स पूरा करना है, आगे बढ़ना है, मुझे नौकरी लगे ना लगे उसकी उतनी अच्छी नहीं अच्छी नहीं थी, लेकिन मुझे सिर्फ था कि पढ़ाई पूरा करना है। इसी मुकाम को लेने के लिए मैं संघर्ष किया और पीएचडी हासिल मैं दो ही वर्ष में रेगुलर कोर्स करके इसको पूरा किया।
चलिए, ये सब बात सुन के आदिवासी समाज से जितने भी पढ़ने लिखने वाले हैं और टीआरएल में जितने भी शोधार्थी हैं, जो टीआरएल में नौ भाषा को, जो झारखंड के क्षेत्रीय भाषा नौ हैं और सभी नौ भाषा के लोग सोचते हैं कि हम पीएचडी करेंगे या हायर एजुकेशन ले करके कुछ अच्छा करेंगे, उन सभी लोगों के लिए आपका एक प्रेरणा स्रोत होगा, आपसे प्रेरणा ले पाएंगे। यदि आपकी सारी व्यथा को, आपकी सारी बीते कल में जो तकलीफें थी उसको जानेंगे तो सबको एक बहुत बड़ा हिम्मत मिलेगा, हौसला मिलेगा। तो बांदे सर जी, आपसे हम यही जानना चाहते हैं कि आपका बचपन कैसा रहा?
बचपन तो बहुत ही दुखदाई तो नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि खाने पीने के लिए किसी प्रकार से हो ही सकती थी, हो जाती थी, लेकिन मा, माता पिता का ये सोच था, सिर्फ वो लोग स्कूल भेजते थे, काम छुट्टी के बाद हम लोग जाते थे, खुद जाते थे, लेकिन वो लोग अपने कामों पर वो कभी स्कूल को नागा नहीं कराते थे, सिर्फ कहते थे स्कूल जाओ, स्कूल जाओ। माता पिता पढ़े लिखे नहीं है और समझते थे पढ़ाई उन लोग को पता नहीं कोई जहन में थी कि खेत खलियान नहीं है तो ये पढ़ेंगे लिखेंगे और कुछ अच्छा रास्ता में जाएंगे। तो उन लोग का सिर्फ सपना था कि ये लोग सिर्फ स्कूल जाए और हम लोग अपना जाके पढ़ते थे, फिर स्कूल से आके जो भी बैल बकरी थे खेती करते थे, यही चराने जाते थे।
तो बांदे सर की माता पिता जो थे वो लोग पढ़ाना चाहते थे, खुद पढ़ने नहीं जानते थे, लेकिन इच्छा थी कि मेरा बेटा पढ़ेगा लिखेगा और जो रास्ता खुलेगा उस रास्ता पर आगे बढ़ेगा। यही ना सर जी?
हाँ।
तो आपसे मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपका बचपन में जो भी पढ़ाई करने लगे और आप बचपन से पढ़ते पढ़ते एक पीएचडी होल्डर बने, डॉक्टरेट बने, यहाँ तक का संघर्ष में आप कभी किसी वक्त भूखे सोए हैं?
ऐसी तो बहुत बार हुई है कि पढ़ाई करने जाते थे। एक बार की घटना है कि जब मैं छठवां क्लास में पढ़ रहा था तो वहाँ माँ बाहर चली गई थी, पिताजी थे और मैं हड़बड़ हड़बड़ में सवा आठ बजे स्कूल पहुँचनी थी तो मैं एक कुआँ में गिर गया था। और कुआँ में गिरने के बाद निकाले लोग, फिर भी मैं उस दिन भूखे मैं संत जोन्स स्कूल नवाटांड़ गया और वहाँ दिन भर कांपते रहा और उस शाम को आकर मुझे खाना खाने के नसीब हुई थी। लेकिन मुझे पढ़ाई सिर्फ करनी थी, जुनून था। मैं 7 किलोमीटर डेली आना जाना पैदल ही करता था और सबसे दोस्तों में सबसे तेज़ दौड़ते हुए सबसे आगे आगे जाते थे, मुझे फर्स्ट आना है कहकर।
देखिए, बांदे सर ने बताया कि 7 किलोमीटर पैदल जाकर के नवाटांड़ स्कूल में पढ़ते थे और 9-7 किलोमीटर पैदल आना और 7 किलोमीटर पैदल जाना। सोचिए, अगर चिड़चिड़ाती धूप रहा होगा तो इसका पैर में छाले आ जाते होंगे। हमको लगता है इसके समय में जब ये पहला दूसरा में पढ़ते थे तो शायद जूता भी नहीं होता होगा, ऐसा हमको लगता है। और बारिश होता होगा तो 7 किलोमीटर जाने में कितना तकलीफें होती होगी। और इनके घर और नवाटांड़ स्कूल का जो दूरी है उसके बीच में रास्ता भी नहीं है, खेत और खलिहानों से हमको लगता है जाना पड़ता था। किधर जाते थे?
इधर से सोटका से जाते थे, उधर दोन बांध होके उधर जंगल टिकरा होकर जाते थे और ज़्यादा बारिश हो जाती थी हम लोग टांगर लोयो रोड टांगर बैसली होकर उधर प्रयागो तरफ से जाते थे।
तो आप कभी-कभी रास्ते में जाते थे, कभी खेत खलिहानों में जाते थे।
हाँ।
तो इस तरह से संघर्ष करते हुए इन्होंने इस मुकाम को हासिल किया है और आज ये यहाँ तक आए। और जो TRL में जितने भी विद्यार्थी हैं नाओ भाषा के, सभी को एक प्रेरणा लेने की ज़रूरत है और बहुत ही खुशी का बात है। तो आगे हम इनसे जानना चाहेंगे, बांदे सर जी, आप ये बतलाइए कि आप शुरुआत से आप डॉक्टरेट बने, PhD हासिल किए, तब तक कहाँ-कहाँ, कब-कब पढ़े, जितना जानकारी हो उतना दीजिए।
उससे पहले हम प्राइमरी स्कूल 5 तक गांव स्कूल में ही पढ़े, जो प्राथमिक विद्यालय है। वहाँ हम लोग मॉनिटरगिरी करते थे। सब टीचर भी कहती थी कि रे तू पढ़ा सकते हो। इसे उस हौसला में मुझे पता नहीं हम क्या पढ़ाते थे, नहीं पढ़ाते थे वो नहीं पता, लेकिन हमको पढ़ा सकते हो, तुम पढ़ सकते हो, ये हौसला बुलंद करती थी। और वो बोलती थी और सभी काम में हमें देती थी काम करने के लिए। उसका हम रोपा रोपने भी जाते थे बरसात के दिन में, घास निकालने, सब कुछ उस शिक्षक का करते थे। उसके बाद में नवाटांड़ में 6 क्लास से मैट्रिक पास किए। मैट्रिक 2002 में किए, जिसमें गांव में हम पहली बार हुए आदिवासी लड़का या लड़की जिसमें मैंने फर्स्ट डिवीज़न प्राप्त किया। और फर्स्ट डिवीज़न प्राप्त करने के बाद मुझे एहसास हुआ कि अरे इतना लोग गांव में रहते हैं, कोई नहीं किया, हम किए। तो मुझे अपने आप में बहुत आत्म सम्मान की भावना पनपी।
तो देखिए, बांदे सर जी ने बताया कि पूरे गांव में आज तक में पहला व्यक्ति है जो अपने गांव में फर्स्ट डिवीजन से मैट्रिक पास किए। पूरे गांव में ये बहुत खुशी की बात है, इनके लिए गर्व की बात है और सभी के लिए गर्व की बात है। और आगे हम जानना चाहेंगे कि मैट्रिक के बाद आप कौन सा कॉलेज में एडमिशन लिए और वहाँ का सफ़र कैसा रहा?
मैट्रिक करने के बाद मुझे साइंस लेने का बहुत इच्छुक हुआ, लेकिन गांव वाले बोले कि इनके पास पैसा कौड़ी नहीं है, ये कैसे साइंस करेगा। फिर भी मेरे जिद में मैंने कॉमर्स लिया, आईकॉम लिया और आईकॉम लेने, आईकॉम लिया और मैं सेकेंड डिवीज़न से पास किया। उसी समय मेरे गांव में कुछ ज़मीन विवाद में मेरे पिताजी जेल चले गए और जेल जाने के बाद मैंने काके के कथरगोंडा में जो भट्ठा थी वहाँ रहकर पिताजी के साथ रहकर मैंने परीक्षा लिखी और कॉमर्स में सेकेंड डिवीज़न लिया। उसके बाद इधर प्रार्थना सभा भी शुरू हुई तो मुझे लगा कुछ करना चाहिए, मुझे पढ़ाई नहीं रोकना है। इस वजह से मैं केसीबी कॉलेज बेड़ो में दाखिला लिया और ऑनर्स बीए पार्ट वन में कुड़ुख लिया। और कुड़ुख मैंने पहले गांव में उसे परिवेश नहीं थी, नहीं जानते थे, लेकिन प्रार्थना सभा में कहा जाता था कि अपना भाषा संस्कृति को बचाना चाहिए, कुड़ुख बोलना चाहिए। तो उसी जोश जुनून को सुने, बातों को दूसरों को बताए, रास्ते में चलना चाहिए। इस वजह से मैंने कुड़ुख ऑनर्स लिया। और नम्है एड़पा, अयंग जिया, ये जो नाटक और उपन्यास की जो पुस्तक थी, दव बिल्ली पुनाखोर, इससे मुझे बहुत लगा कि ये कुड़ुख बात सीखना चाहिए। और उसी समय से मैंने बहुत ज़बरदस्त किया और उसमें पढ़ाई में रम गया। और पढ़ते पढ़ते मैं कॉलेज भी जाता था। और उसी समय सात पड़हा दरहा मरचा चनगनी में 2005 में हाई स्कूल की स्थापना हुई, उसमें मैं पूरा भरपूर सहयोग था दिया। और वहाँ मैं गणित विषय के लिए शिक्षक प्राइवेट में पढ़ाना शुरू किए और कॉलेज भी करते थे। उसके बाद वहाँ बीए करने के बाद, कंप्लीट हो जाने के बाद मुझे लगा कि रांची अब पढ़ाई करना चाहिए, क्योंकि यहाँ बेड़ो में एमए की पढ़ाई नहीं होती है। तो मैंने उसके दाखिला के लिए मैंने tribal department of tribal regional language Ranchi university Ranchi में 2007 में एडमिशन लिए।
तो आप लोगों ने सुना कि ये नम्है एड़पा पुनाखोर जैसे कहानी को पढ़ करके इनको दिल में ऊर्जा मिला, इनके हृदय में, आत्मा में एक आत्मविश्वास जगा कि हमें इसके लिए कुछ करना चाहिए और आगे आना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, अब तो समझ गए, किताब में, कहानियों में, उपन्यास में, नाटक में बहुत ही बड़ा ऊर्जा का स्रोत होता है, जिसका फायदा हमारे माननीय डॉक्टरेट बांदे उरांव को मिला। अगर ये उन किताबों को नहीं पढ़े होते, उनकी शिक्षा को नहीं ग्रहण किए होते, तो आज शायद ये यहाँ पर नहीं होते।
तो बांदे सर जी, आपने बहुत ही अच्छा जानकारी दिया है और मैं फिर आपको ये इस बात को पूछना चाहेंगे कि आप इतना संघर्ष कर रहे थे, हम देख रहे थे कि तुरंत ही प्रार्थना सभा जाते थे, तुरंत ही क्लास दौड़ते थे, तुरंत ही और कुछ करते थे। तो उस परिस्थिति में आपको किस तरह से अपना खर्चा को मेंटेन करते थे? क्या कभी आपका थैले में गाड़ी भाड़ा, पॉकेट खर्चा कभी घटा नहीं था?
उस समय पैसे की ज़रूरत ही नहीं पड़ती थी। हम लोग जहाँ भी जाते थे, साइकिल में जाते थे। इतना तक कि मैं आर्मी बहाली के लिए मेरे बड़े भाई के साथ नामकुम साइकिल से आते जाते थे। डिपार्टमेंट भी एक दो बार मैंने साइकिल से ही आया गया और एक बार अपने कोशिश में मैं पूरा रांची से पैदल रेलवे स्टेशन होते होते मैंने गांव चला गया कि आखिर हम इस सफ़र कर सकते हैं कि नहीं। मैं अपना प्रैक्टिकल खुद करता था, किसी दूसरे के मैं भरोसे नहीं रहता था। उसे बहुत याद है कि मैं रेल के पहिए पहिए अकेले एक दिन सिर्फ कॉलेज से पैदल चला था। वो घटना आज भी याद है कि मुझे संघर्ष के लिए और आगे बीए कर पीजी करने के बाद मुझे राष्ट्रीय सेवा संघ जो नेहरू युवा केंद्र है उसमें काम करने का मौका मिला। उस समय मुझे एक हज़ार पर महीना मिलती थी और वॉलंटरी करते थे। उसी बीच में हम लोग बीएड का भी कोर्स कर पाए, उसी पैसा से जमा किए, कोई फिजूल खर्ची नहीं, कोई नशापान नहीं करते थे। सिर्फ उस पैसा से पुस्तक खरीदना है, किसी प्रकार फीस मेंटेनेंस करना है, बस यही इसी के लिए हम लोग दिमाग लगाते थे। बाकी जो भी खान पान जो है वो अपना खाते पीते थे, लेकिन बाहरी खर्च, फिजूल खर्च एक भी नहीं करते थे, जिसके कारण ये मुकाम हासिल हो पा रहा है।
तो बांदे सर जी, आप इतने बड़े मुकाम हासिल किए, घर का सहयोग तो था, जिस तरह से उनकी स्थिति थी वो लोग अच्छा सहयोग किए, सोचे, वही बहुत बड़ा सहयोग है। तो मैं जानना चाहता हूँ कि आप के जो यूनिवर्सिटी में टीआरएल डिपार्टमेंट में जितने भी आपके सहयोगी थे या आपके गाइड थे या आपका जो इंस्टीट्यूट का वो डिपार्टमेंट है, उसके लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे या उनको क्या बोलना चाहेंगे?
उसके लिए मेरे लिए यही संदेश है कि संघर्ष ही जीवन है और सभी संघर्षों को सम्मानपूर्वक, स्वाभाविक पूर्वक सभी व्यक्तियों को अंगीकार करना चाहिए। और मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि उस समय हर एक व्यक्ति की पहचान अपनी अपनी होती है, उस पहचान को अपने ऊपर निखारना और दूसरों के द्वारा बताए गए मार्ग को अनुसरण करना ही जीवन का सबसे बड़ा संघर्ष हो सकता है। क्योंकि मुझे भी लगा कि उस समय कोई भी लोग पूछते नहीं थे, कोई जानते नहीं थे, सिर्फ हॉस्टल में ही जानते थे कि ये काला फुल पैंट वाला है।
लेकिन जब मैं एमएड करके हजारीबाग से आया 2014 में, तब लोग समझने लगे कि इनके पास कुछ क्वालिटी है। तब वो लोग आपस में चर्चा करते थे, बाहर सुनाई पड़ती थी, कहते हैं कि कान की भी दीवार होती है। मैं उस कान की दीवार को सुनकर जो कैसे बोलते हैं तो मुझे खुद में ऐसे क्या परिवर्तन करना चाहिए कि लोग मुझे उस उस तरह से कमेंट ना कर पाए। ये हमेशा शालीनता हम अपने आप में बरतते थे।
तो आप बीएड भी किए और एमएड भी किए।
हाँ।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। ये बीएड भी किए और एमएड भी किए और पीएचडी भी किए और इस तरह से इनका संघर्ष आदिवासी परिवार से निकलकर आगे जा रहा है। तो हम यही जानना चाहेंगे <clears throat> कि आप अपने यूनिवर्सिटी में, अपने डिपार्टमेंट में जो हरि सर थे, अभी भी हैं, और अभी कुलपति क्या नाम, मीरा कुमार, कामिनी कुमार, कामिनी कुमार, इनका सहयोग बहुत अच्छा रहा, तो उनके लिए धन्यवाद किस तरह देते हैं?
कामिनी कुमार। उसके लिए डॉक्टर प्रोफेसर डॉक्टर कामिनी कुमार और डॉक्टर हरि उरांव जो अभी मेरे गाइड थे, उनका निर्देशन बहुत अच्छा रहा। उनको लोगों को समझने में लोगों को दिक्कत होती है, उनकी भावनाओं को लोग समझ नहीं पाते हैं। कुछ लोग आते जाते हैं और उनकी तरह तरह की बुराई भी करते हैं, उनको भी मैंने सुना, लेकिन उनसे जब अंतरात्मा से जुड़े और मुझे पीएचडी करने में कोई गाइड नहीं मिल रहे थे और इसके लिए मुझे दो बार, दो साल पीएचडी के चक्कर गंवाने पड़े और मैं रोज़ दिन डिपार्टमेंट जाता, फिर टॉपिक चयन करता, लेकिन उस टॉपिक में भी चयन करते फिर नहीं होता, गाइड नहीं मिलते। इस प्रकार से मेरा दो साल गुजर गया, लेकिन मैंने दो दो बार जीआरएफ किया, इसलिए मुझे पीएचडी करने का इस मुकाम हासिल कर पाए। यदि मैं दो बार नहीं करता तो पता नहीं मैं पीएचडी कर पाता या नहीं, ये समझ में नहीं आता है, लेकिन दो बार करने का ये मुझे अवसर मिला, इसलिए वजह मैं आखिरी डेट में पीएचडी का रजिस्ट्रेशन करा पाया।
बांदे सर जी, आप देख रहे हैं कि आज टोटल आदिवासी उरांव की जनसंख्या है, उस जनसंख्या के अनुसार 40% लोग अपनी कुड़ुख भाषा को छोड़ चुके हैं और आप कुड़ुख भाषा को बचाने के लिए कुड़ुख में पीएचडी किए हुए हैं, तो आप क्या कहना चाहेंगे?
ये बहुत दुखद घटना है कि कुड़ुख समाज के 40% लोग बोलने में उसको हिचकिचा रहे हैं या नहीं बोल रहे हैं, लेकिन हम लोग दावा के साथ कह सकते हैं। इसके लिए मैंने जो मास्टर प्लान तैयार किया है कि अभी मैंने पीएचडी करने के बाद छठवां, सातवां, आठवां जो अभी पुस्तक नहीं थी हमारे कुड़ुख समाज में पाठ्यक्रम में, मैं उस पाठ्यक्रम में उसमें अभी पुस्तक के लिए हम लोग टारगेट किए हुए हैं और उम्मीद है कि हम लोग 21 फरवरी जो मातृभाषा दिवस है, उसमें हम लोग उसको कहीं पर लोकार्पण का टारगेट बनाएं, अगर हो सकती है, संभव है तो। अभी ये पुस्तक प्रेस में है, जैसे ही आती है हम लोग इसके लिए समाज में प्रचार प्रसार करेंगे। और साथ में कुड़ुख भाषी को, क्योंकि हम लोग सभी जानते हैं कि कुड़ुख लोग अलग किस्म के होते हैं, हम लोग द्रविड़ भाषा परिवार के हैं, इसलिए हम लोग कुड़ुख भाषी लोगों को या उरांव लोगों को, समाज के लोगों को ये कहना चाहता हूँ कि आप लोग अन्य भाषा की तरह अपने आप को हीन भावना के दृष्टिकोण से ना देखें, क्योंकि हमारी भाषा, साहित्य, संस्कृति बहुत समृद्ध है। हम लोग मोहनजोदड़ो के लोग हैं, हड़प्पा के लोग हैं, और आज सभी जानते हैं दक्षिण भारत में तमिल, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम, इन सारी भाषाएं कितनी समृद्ध है, उसके हम कैटेगरी के लोग हैं, तो हम अपने आप को हीन भावना से क्यों जाते हैं? हम लोग तो ये छोड़ना ही नहीं चाहिए। जबकि हम लोग सबके छोटा छोटा थे, उस समय जब दूसरा जाति समुदाय के लोग कुड़ुख भाषा बोलते थे, बाजारों में, दुकानों में, गांव घर में आते थे बकरी खरीदने, मुर्गी खरीदने, सब बोलते थे। लेकिन आज हम उनके अधीन क्यों होने जा रहे हैं? ये मानसिकता, जो मानसिक गुलामी है, उस मानसिक गुलामी को छोड़िए और अपना स्वाभिमान में चलिए। और आप सभी जानते हैं कि भाषा ही एक पहचान है हमारी आदिवासियों की, अपनी धर्म और संस्कृति की पहचान है। अभी झारखंड में जितने भी परीक्षा हो रही है, उसमें मातृभाषा में, कुड़ुख में पास होना बहुत ज़रूरी हो गया है। साथ ही साथ अगर आप नौकरी करते हैं किसी विभाग में, सीओ बीडीओ बनते हैं, डीएसपी, आईएएस बनते हैं, तो आपको यहाँ की जो जनजातीय भाषा है, आदिवासी भाषा है, उसमें पास करना जरूरी है, नहीं तो ना आपको इंक्रीमेंट नहीं मिलेगी। और झारखंड में तो द्वितीय राजभाषा प्राप्त हुई है, हम उसको इंक्रीमेंट नहीं करते हैं, उसको प्रयोग में नहीं लाते हैं, इसलिए अपने आप को समझ नहीं पाते हैं कि कुड़ुख बोलने से क्या फ़ायदा। इस सोचते हैं ये कमज़ोर मानसिकता और ये जो हमारे अगुओं के द्वारा दिग्भ्रमित करने के कारण ये हुई है। ये हम कदापि नहीं चाहेंगे कि 40%, हमको लगता है 1-2 साल में 20% लोग ही छूटेंगे या 10% इनकी प्रतिशत बढ़ाना हम लोगों का कर्तव्य है। अभी कुड़ुख हाई स्कूल टीचर में 80 टीचर लोग पूरे झारखंड में बहाल हुए हैं। आने दिन में सरकार, झारखंड सरकार वैकेंसी बहाल की है। अभी तो सबकी मजबूरी हो जाएगी कि आपकी एनईपी, न्यू शिक्षा नीति 2020 में मदर लैंग्वेज बेस्ड क्लास होना है हर एक स्कूल में, तो आपको मजबूरी है, सीखना है, और उसी के आधार पे आपका जो कौशल विकास करना चाहती है, भाषा संस्कृति का संरक्षण करना चाहती है, तो आप हम सभी को उसमें अपने आप को ढालना ही पड़ेगा। ये छोड़ने की तो बात ही नहीं है। ये कहाँ से रिपोर्ट आया मुझे ऑथेंटिक रिपोर्ट नहीं पता, लेकिन आप विनोद जी आप बोल रहे हैं इसलिए मैं उसका जवाब देने का कोशिश कर रहा हूँ।
मैं इसको बता देना चाहता हूँ बांदे सर जी, यह जनगणना रिपोर्ट 2011 का रिपोर्ट आप इंटरनेट से भी निकाल सकते हैं। उसमें हर भाषा के लोग कितना, मतलब जनसंख्या के अनुसार कितने लोग भाषा बोलते हैं और कितना भाषा छोड़ चुके हैं, वो उरांव हो, मुंडारी, खड़िया, संथाली, नागपुरी, सारे भाषा का निकलता है, वहीं से निकाला गया है। जनगणना 2011 के अनुसार लगभग 40% के आसपास अपनी कुड़ुख भाषा को उरांव लोग छोड़ चुके हैं। इसके लिए आप लोगों को कुछ लगेगा, देखने वालों को आप पता कर सकते हैं, उसके लिए मतलब अच्छी बात है। तो हम जानना यही बतलाना चाहते हैं कि जो बांदे सर जी भाषा के प्रति जो बोले, वह हमारी आइडेंटिटी तो है ही, हमारी पहचान तो है ही भाषा, और पहचान के बाद यह बहुत ही बड़ा अनमोल रतन है, दौलत है और विरासत की ये दौलत है। इसको हम आदिवासी समाज को छोड़ना नहीं चाहिए, बल्कि सीखना चाहिए। और यहाँ पर साहित्य और जो भी मुहावरे, किसी तरह का मतलब कहावत, कहानियाँ, सभी हमको इसी में बोलना चाहिए, सीखना चाहिए। बहुत ही सुंदर भाषा है, इसको बोलने से कितना मज़ा लगता है, कितना आनंद आता है, बोलने वाला ही जानते हैं। लेकिन आज हम हायर एजुकेशन के ओर जाना या इंग्लिश मीडियम की ओर स्कूल में जाना जब शुरू करते हैं, तो हम इस भाषा को हीन भावना से देखना शुरू करते हैं। हीन भावना नहीं, यह हमारा आइडेंटिटी है, हमारा पहचान है। और हमारा आज तो ऐसा हो गया कि जो अपना भाषा जानेगा वही अपना क्षेत्र में नौकरी करेगा। तो जिन किसी भाइयों को पढ़ लिख रहे हैं, नौकरी करना है तो अपना भाषा जानना है, नहीं तो फिर हम नौकरी नहीं कर पाएंगे। ये होने जा रहा है और आप देख रहे हैं अभी वर्तमान में भाषाई आंदोलन हो रहा है, इसी का वो परिचय दे रहा है। तो चलिए आगे हम जानना चाहते हैं बांदे सर जी से कि और आगे आप मतलब समाज के लिए क्या करना चाह रहे हैं बांदे जी?
अभी के लिए समाज के लिए अभी मैंने मोटा मोटी 5 साल का मास्टर प्लान बना चुका हूँ और डॉक्टर हरि उरांव जी से सरना युवक संघ, कुड़ुख लिटरेरी सोसाइटी और मेरी पड़हा समाज है, उसके बीच तर्क वितर्क करने के बाद मैंने 5 साल का रोड मैप अपने आप में तैयार कर लिया हूँ। और अभी सिर्फ मेरी प्लानिंग विद्यालय खोलने की थी, लेकिन वहाँ मैंने सहयोग करने के लिए मान लिया है। और अभी मुझे सिर्फ और सिर्फ भाषाई रूप से लोगों को जागरूक करना है, पुस्तक बनाना है, पत्रिका निकालना है और उस पत्रिका के माध्यम से और कुड़ुख शिक्षक संघ जो बनी हुई है उसके मार्फत से वर्कशॉप, सेमिनार और पुस्तक विमोचन और लोगों को जन जागरूकता। और अभी जो सीजीएल, जेएसएससी द्वारा जो परीक्षा हो रही है उसमें पुलिस हो, सिपाही, सीओ, बीडीओ, जेपीएससी द्वारा जितने भी कुड़ुख भाषा से संबंधित अभी जो भी परीक्षा हो रही है, कंपटीशन की परीक्षा हो रही है, उसमें हम लोग सहयोग करने की भावना से उसमें हम लोग लगातार काम कर रहे हैं। अभी कुछ मॉडल क्वेश्चन भी बन रहे हैं, उसको बना भी रहे हैं, उसको प्रकाशित कुछ दिन में आने वाला समय में होगी। और जो भी 27 फरवरी को लोहरदगा में कुड़ुख शिक्षक संघ का और सीजीएल के लिए कैसी तैयारी करनी है, वहाँ के छात्र छात्राओं को और शिक्षकों को हम लोग वहाँ मीटिंग का टाइम रखा हुआ है।
और वांदे जी, आपने जो किताबें लिखी है, यह किताब आपका शोध का किताब है, जिस विषय पर आप शोध किए वही किताब कल लोकार्पण हुआ हमारे कुलपति महोदय के हाथों, और डिपार्टमेंट के सारे लोग और बहुत सारे कॉलेज के लोग थे। तो आप कैसे इस तरह का अच्छा टॉपिक का सिलेक्शन किए?
क्योंकि ये टॉपिक सिलेक्शन करने में सबसे बड़ा डॉक्टर हरि उरांव जी का हाथ है, क्योंकि वो हमेशा कहा करते थे कुछ नया करो, कुछ नया कीजिए ताकि समाज में वो आए हुए दिन में काम दे सकता है। तो हम लोग उस समय एहसास ही नहीं हो रहा था कि नया क्या करें, छोटा छोटा टॉपिक बना के लेते थे, सब रिजेक्ट होती थी। तब मुझे इसको चैलेंज के रूप में स्वीकारना चाहिए कि मनुष्य, हम आदमी हैं तो इतना पढ़ लिख लिए हैं तो इसको क्यों नहीं कर सकते हैं। इस वजह से मैंने कुड़ुख शिष्ट साहित्य का विश्लेषणात्मक जो जटिल था उसको मैंने चयन किया और ये रजिस्ट्रेशन भी हो पाया।
और आपके पास जो किताब लिखे हैं उस किताब को जरा दिखाने का प्रयास कीजिएगा। और ये कुँड़ुख़ शिष्ट साहित्य करके है ना? कुँड़ुख़ शिष्ट साहित्य, यही आपका पीएचडी का टॉपिक रहा और ये किताब का लोकार्पण हो गया। तो बहुत अच्छा। आप इस किताब के बाद कुछ और किताब की भी तैयारी चल रही है?
इसके बाद इस साल हम लोग टारगेट सरना युवक संघ और कुड़ुख शिक्षक संघ के बुद्धिजीवियों के द्वारा ये टारगेट ही लिया गया है कि हम लोग फरवरी महीना में भाषाई आंदोलन के लिए रूपरेखा तैयार करते हैं। लोग तो तरह तरह का भाषणबाजी करते हैं, लेकिन हम लोग को काम करके दिखाना है। इसी का प्रारूप के लिए हम लोग अभी आज तक समाज में नहीं हुई है। और मैं, मेरी पहली सरना फूल पत्रिका में कि मेच्छा लूरकुड़िया नू कुड़ुख भाषा का दिशा और दशा में वहाँ मैंने इंकित करने का कोशिश किया था कि आज तक जो कुड़ुख भाषा में गैप है क्लास 6, 7, 8 की पुस्तकें आज तक नहीं आई है, उसे मुझे जहन में बहुत खुटती थी और उसका साकार रूप आप होते दिखाई दे रहा है। अभी वो पुस्तक प्रेस में है, लेकिन कुछ डेमो हम लोग कर रहे थे प्रूफ रीडिंग, तो मेरे पास कुछ है पुस्तक। उसको क्लास 8 के लिए हम लोग टॉपिक का चयन किए हैं बेंजा चंदो, जो आप विनोद जी को दिखाता हूँ कि बेंजा चंदो इस ब्लैक एंड व्हाइट में है ये पुस्तक, लेकिन रंगीन में छपेगी।
यह पुस्तक आएगी बांदे जी का लिखा हुआ और बहुत ही अच्छा होगा। ये कुड़ुख शिष्ट साहित्य इतना अच्छा है तो ये भी बहुत अच्छा ही होगा। और अगला किताब कौन सा है बांदे जी?
ये अगला बेंजा चंदो क्लास 8 का है और क्लास 7 में है जावा पूप। ये जावा पूप है।
जावा पूप। जावा पूप नामक किताब और बांदे सर जी का आएगी। और ये जाहिर से हो रहा है कि ये करम से रिलेटेड होगा, हमारे पर्व प्रकृति के महापर्व करम से जुड़ा हुआ ये लेख होगा।
और ये 6 क्लास का नौर पूप।
और ये नौर पूप नामक ये किताब है जो आने वाली है हमारे सर जी बांदे उरांव का। ये नौर पूप, इससे साफ साफ पता चल रहा है कि यह सरहुल से रिलेटेड, सरहुल से जुड़ा हुआ किताब होगी। और हमारे सरहुल महापर्व जो है प्रकृति पर्व, उसके बारे में इसको निचोड़ने का, निकालने का प्रयास किया गया होगा, इसका निचोड़ दिखाने का प्रयास किया गया होगा। और सचमुच में आदिवासी समाज में, उरांव में करम, खद्दी, ये दो पर्व ही है हमारे सबसे बड़े पर्व त्योहारों में से एक है। और हमारे रूढ़िवादी परंपरा के तहत पूजा पाठ, जात्रा, सेंदरा बहुत सारे चीज़ होते हैं, वो तो है ही, लेकिन बड़े चीज़ों में ये काम कर रहे हैं। निश्चित तौर पर आने वाले दिनों में कुड़ुख आदिवासी समाज का जो भाषा है, उनकी जो रीति रिवाज है, उनकी जो परंपरा है, जाहिर सी है कि उनके लिए कुछ कार्य इनका जो है वो बहुत ही बड़ा साबित होगा, ऐसा हमको उम्मीद है। और बांदे सर जी को मैं धन्यवाद देना चाहता हूं कि मेरे यूट्यूब चैनल में दो बात करने का मौका दिए। जो हो हम प्रयास किए, अच्छा अच्छा कर पाए या गलत कर पाए वो हमको नहीं पता, आपको पता होगा, लेकिन ये हम प्रयास करने का कोशिश कर रहे हैं, ये कोशिश कर रहे हैं कि हम इनके विचारों को सामने लाएं ताकि इनका मनोबल आगे बढ़े और समाज के लिए कुछ कर सके। और आप लोगों के पास इसलिए इस वीडियो को छोड़ूंगा यूट्यूब चैनल में, ताकि आप सारे लोग बंदे सर की तरह आप लोग भी बड़ा सोचे, हमारे समाज में जो चीज़ मिट्टियों में या इतिहास में जो दफन हो रहा है, मिट रहा है, समाप्त हो रहा है, उसको आप लोग, आप सारे विद्यार्थी, आप सारे शिक्षकगण, आप सारे समाज के लोग उसको अपने प्रयास से खींच कर, रिसर्च कर सामने लाएं, ताकि जो हमारी आने वाली पीढ़ी है, जो अभी नया जन्म लेगी, वो हमारे चीज़ों को देख सकेगी, अंगीकार कर सकेगी और उसको समाज में बरकरार रख सकेगी, ताकि हमारी जो ताकत है, हमारी जो आइडेंटिटी है, हमारी जो पहचान है, वो समाज में रहे। तो बांदे जी, आप अंत में क्या संदेश देना चाहेंगे हमारे समाज और सारे लोगों को, समाज हो, सभी समाज हो, मानव जाति को क्या आप संदेश देना चाहेंगे?
संदेश हम आपके चैनल के माध्यम से यही कहना चाहेंगे कि लोगों को दूसरों की भलाई के लिए ही सोचना चाहिए, क्योंकि हमारा देश विश्व बंधुत्व है और आदिवासी समाज हमेशा दूसरों के लिए ही सोचता रहा है, अपने लिए वो कभी नहीं सोचता है। जिस प्रकार से पेड़ सिर्फ दूसरों के फल देने के लिए ही सोचती है, अपने में कुछ अपना धूप तपाती है, इतना सर्दी में बरसात में कितना दुख सहती होगी, उस प्रकार से हमारे आदिवासी समाज के लोग हैं। लेकिन कुछ विकृति आने के कारण हम उन्हें भूल चुके हैं। इसलिए अभी ज़रूरत है कि उस प्रकार से उदारवादी, नैतिकवादी विचारधारा में आकर पूरे आदिवासी अगुओं को एकजुट होकर दूसरों के भलाई के लिए समाज कल्याण की बात करनी चाहिए। और हमारी जो आदिवासी समाज की सबसे बड़ी जो परंपरा है, जो धुमकुड़िया व्यवस्था है, चाला व्यवस्था है, पड़हा व्यवस्था है, और हमारे जो अगुआ हुए हैं आज तक, कल ही समाचार पत्र में मिला कि हमारे पड़हा के संरक्षक विश्वनाथ भगत जी जो बारीडीह के थे, वो पड़हा समाज को जगाने का कोशिश किए। तो हम लोग पूरा समाज के लोग जो हमारे समाज से गुजर गए हैं, बाबा राम कुजूर भगत, विक्रम भगत, देवशरण भगत, इस प्रकार से एतो उरांव, वीरेंद्र भगत, इस प्रकार से जो हमारे समाज के लिए छोड़ के गए हैं, उनकी पहचान को हमें सजा कर रखना है, सजो कर रखना है और उनके पथ मार्गदर्शक पर चलते रहना है। इसलिए मैंने अभी तक 2014 से कुड़ुख पत्रिका जो प्योर में है, पड़हा पत्रिका, अभी तक मैंने अपने समाज की ओर से, अपने तरफ से मैं सात भाग अभी पड़हा पत्रिका का प्रकाशन कर चुका हूँ। तीन पुस्तक है जो पूरा छप गई है और कोई चार बाकी है, उसको मैं धीरे धीरे छपवाने का कोशिश करूँगा। और उम्मीद और आशा करता हूँ कि आप सभी सरना युवक संघ के सरना फूल पत्रिका में, पड़हा पत्रिका में, बकपुन पत्रिका में आर्टिकल देते रहिए, अपने समाज के संदेश को देते रहें, ताकि हम सभी समाज जागते और जगाते रह सकते हैं। तो इस प्रकार से विनोद जी को बहुत आभार व्यक्त करता हूँ कि ये मुझे पहचानने का कोशिश किया और इसको अच्छा मुकाम तक जाए और सभी लोग सुने, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और देखें और शेयर ज़रूर करें। इसके लिए इसको बहुत बहुत धन्यवाद और इनको तहे दिल से जय धर्म, जय धर्म, जय चाला, जय सरना।